Hello everyone, welcome back to StudyIQ Judiciary. I am Shimi Srivastava और आज के इस पर्टिकुलर सेशन में हम डिस्कस करेंगे कि CrPC के सब्जेक्ट से कौन से कौन से सेक्शंस आपके इंपॉर्टेंट हैं Prelims पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि एज we all know बहुत सारे एग्जाम्स होने वाले हैं, राइट। Bihar का एग्जाम होने वाला है, Uttarakhand का एग्जाम होने वाला है, तो यहाँ पे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कौन से ऐसे सेक्शंस हैं जो आपको तो पढ़ के जाने ही जाने हैं, राइट। तो आज के सेशन में मैं डिटेल में CrPC ना पढ़ा रही हूँ, ना मैं डिटेल में जा रही हूँ सेक्शन के। I am just telling you कि which sections you need to cover for the examination. अब यहाँ पे अगेन CrPC हो गया, सीपीसी हो गया, ये कुछ ऐसे वाइड और जाइंट सब्जेक्ट्स I would say कि जिसमें हर बच्चा जो है घबराता है इसको पढ़ने से। मोस्टली बच्चों को पसंद नहीं होता CrPC और सीपीसी प्रोसीजरल लॉज, क्योंकि बहुत बड़ा है, बहुत लेंदी है, कैसे कंप्लीट करना है, क्या क्या चीजें पढ़नी है, क्या क्या चीजें रेलिवेंट है एग्जाम के लिए, वो सारे सेक्शंस जो एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं वो हम आज के सेशन में डिस्कस करेंगे। So I request all of you to have the bare act in your hand so that you can mark it वहीं पे साथ साथ में कि कौन से कौन से सेक्शंस आपके इंपॉर्टेंट है। Abhishek, a very good evening, right. अब यहाँ पे मेरे सामने बेर एक्ट है, ठीक है, तो of course section number one important है, no doubt about it. The reason is कि शॉर्ट टाइटल एक्सटेंड कमेंसमेंट, इसमें दे रखा है कि कब कमेंस हुआ आपका एक्ट, साथ में कहाँ पे ये एप्लीकेबल होता है और कहाँ पे एप्लीकेबल नहीं होता। तो कभी-कभी क्वेश्चंस आपके सेक्शन वन से भी आ जाते हैं। डेफिनेशन सेक्शन किसी भी एक्ट की बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, तो एक बार बस मैं आपको डेफिनेशन सेक्शन खोल के दिखाती हूँ, उसमें से कौन सी कौन सी डेफिनेशन आपको पढ़नी है वो एक बार हम देख लेते हैं फटाफट जल्दी से। सो, यहाँ पे डेफिनेशन में ऑफकोर्स सबसे पहली डेफिनेशन जो दे रखी है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट right? वो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो बात करती है बेलेबल ऑफेंस की, पूछ लिया जाता है आपसे एग्जामिनेशन में। चार्ज कहाँ पे दिया हुआ है, क्या इंक्लूड होता है वो पूछ लेते हैं। कॉग्निजेबल ऑफेंस क्या होता है, कंप्लेंट में पूछ लिया जाता है, आपका एक्सप्लेनेशन से क्वेश्चन आता है कंप्लेंट में, तो कंप्लेंट कहाँ पे दी हुई है, ये डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है। साथ में इंक्वायरी कहाँ पे डिफाइन है, इन्वेस्टिगेशन कहाँ पे डिफाइन है, ये पूछ लेते हैं आपसे Prelims में। नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस कहाँ पे दे रखा है, पुलिस रिपोर्ट कहाँ पे दे रखी है, साथ में public prosecutor, summon cases, warrant cases, और हाँ ये जो अमेंडमेंट से आया हुआ कुछ भी सेक्शन, कोई भी सेक्शन, वो इंपॉर्टेंट है। तो एग्जाम में जाने से पहले एक काम करना, आप कोई भी सब्जेक्ट हो, CrPC ही नहीं, कोई भी सब्जेक्ट हो, एक लिस्ट बना लेना जिसमें जो भी ए बी वाले सेक्शन होते हैं, चाहे वो इंडियन एविडेंस एक्ट हो या फिर आपका सीपीसी हो या CrPC हो, तो जो भी अमेंडमेंट आए हैं कौन से ईयर से आए हैं वो आप उसमें मेंशन कर सकते हो, राइट।
रैपिड रिवीजन रुद्रा CrPC का मैं करा भी चुकी हूँ, आप वो देख लेना। एंड विल प्लान समथिंग जहाँ पे मैं CrPC का पूरा रैपिड रिवीजन करा सकूं। तो वारंट केसेस अगेन यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। ये तो हुआ आपका in respect of definition clauses. Now coming back to the index, एक बार इंडेक्स से देखते हैं कौन से कौन से सेक्शंस इंपॉर्टेंट है। In fact I have highlighted all the sections for you. यहाँ पे सेक्शन 6 इंपॉर्टेंट है, क्लासेस ऑफ क्रिमिनल कोर्ट। अब जो ये पूरा चैप्टर है ना आपका, ये क्लासेस से क्लासेस से लेके आपका सेक्शन 25 ए तक, यहाँ पे कौन किसके सबॉर्डिनेट है, किसमें किसको कितनी पावर दे रखी है, कितनी इंप्रिजनमेंट की पावर है, वो सारी चीजें आप एक चार्ट में बना सकते हो और वो Prelims में आपको हेल्प करेगा। कितने एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के पास क्या पावर है, या फिर कोर्ट ऑफ सेशन के पास क्या पावर है, कितनी डेथ, वो क्या सेंटेंस दे सकता है, क्या फाइन इंपोज कर सकता है, उसका एक चार्ट बना लेना। और कौन किसके सबॉर्डिनेट आता है इसका एक चार्ट प्रिपेयर कर सकते हो, वो आपको एग्जाम में हेल्प करेगा। क्योंकि इस एरिया से आपका सेक्शन नंबर जो पूछे जाते हैं वो पूछे जाते हैं एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट कहाँ पे दे रखा है, या फिर स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट कहाँ पे दे रखा है, कितने साल के लिए अपॉइंट किए जाते हैं। साथ में ये तीन सेक्शंस तो इंपॉर्टेंट हैं ही, चाहे वो Prelims हो या फिर मेंस हो। पब्लिक प्रोसिक्यूटर कहाँ पे दे रखा है, असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर कहाँ पे दे रखा है और डायरेक्टरेट ऑफ प्रोसिक्यूशन कहाँ पे दे रखा है, राइट। अगेन सेक्शन 25 ए कौन से अमेंडमेंट से आया, कौन से ईयर अमेंडमेंट से आया, ये भी इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए। Moving ahead, court by which offence are triable, कौन से कौन से कोर्ट जो है कौन से ऑफेंस को ट्राई करते हैं वो इंपॉर्टेंट है। सेंटेंस हाई कोर्ट सेशन जज कितनी दे सकता है, मजिस्ट्रेट कितनी, जैसे मैंने बताया कि एक चार्ट बना लोगे कौन किसके सबॉर्डिनेट है, कौन कितने सेंटेंस पास कर सकता है, इससे आपका ये पूरा ब्रॉड एरिया एक चार्ट में ही कवर हो जाएगा, राइट। और ये सारे सेक्शंस आपके उसमें कवर हो जाएंगे। सेक्शन नंबर याद करने के लिए स्पेशल मजिस्ट्रेट का सेक्शन नंबर याद होना चाहिए, पब्लिक प्रोसिक्यूटर इन सबका, असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर इन सबका सेक्शन नंबर आपको याद होना चाहिए, right. Now moving ahead, arrest में, अब अरेस्ट अगेन मेंस के लिए भी इंपॉर्टेंट है, पूरा as a whole topic arrest का मेंस के लिए एग्जाम एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। Prelims के लिए आपसे जो है सेक्शन 41 पूछ लिया जाता है, ठीक है, 41 A B C, again amendment D amendment से आया जिसमें से डी उनका फेवरेट क्वेश्चन है कमीशन का, चाहे वो कोई भी स्टेट कमीशन हो, राइट, कि ये पूछ रहा है राइट ऑफ अरेस्टेड पर्सन कि वो अपने एडवोकेट से मिल सकता है ड्यूरिंग इंटरोगेशन, थ्रू आउट इंटरोगेशन नहीं, ड्यूरिंग इंटरोगेशन है, तो वो वाला पार्ट आपसे पूछ लिया जाता है Prelims एग्जामिनेशन में। अरेस्ट बाय मजिस्ट्रेट पूछ लेते हैं, सेक्शन नंबर पूछ लेते हैं, arrest by private private person का सेक्शन नंबर पूछ लेते हैं, तो यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है। अरेस्ट हाउ मेड 46 में सनसेट से पहले सनसेट से बाद वाली जो बात है वो पूछ लेते हैं, किसकी परमिशन लेनी है, जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास की परमिशन लेनी होती है, वुमेन को वुमेन ही अरेस्ट करती है, एंड ऑल दोज थिंग्स, ये आपका Prelims में पूछ लिया जाता है, राइट। नाउ सेफगार्ड्स की बात करें कुछ अरेस्ट के रिस्पेक्ट में, तो जो पर्सन अरेस्ट किया गया है उसको इन्फॉर्म किया जाएगा ग्राउंड उसके अरेस्ट के, ठीक है, नॉमिनेटेड पर्सन को भी बताया जाएगा, उसका वो राइट है। सर्च कौन से सेक्शन में दे रखा है अरेस्टेड पर्सन का, सेक्शन फिफ्टी नंबर 51, ये सेक्शन नंबर इंपॉर्टेंट है। एग्जामिनेशन के सेक्शन इंपॉर्टेंट है, अगेन यहाँ पे 53A जो रेप केसेस के रिस्पेक्ट में बात करता है वो वाला इंपॉर्टेंट है। टीआईपी 54A बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाता है Prelims एग्जामिनेशन में, राइट।
Health and safety of arrested person जो सेफगार्ड दे रखा है अरेस्टेड पर्सन को, उसके रिस्पेक्ट में 55 ए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगेन ये सारे अमेंडमेंट्स जोड़े गए हैं और ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। नॉट ओनली दिस की अमेंडमेंट्स जोड़े गए हैं, बट साथ में कौन से ईयर से ये एड ऑन किए हैं ये भी आपको ध्यान रखना है। तो सेपरेट एक लिस्ट बना लेना इसकी भी, राइट, तो कोई भी मिस आउट नहीं होगा। समन्स कहाँ पे दे रखा है ये इंपॉर्टेंट है, समन्स सर्व कैसे करते हैं ये इंपॉर्टेंट है, ये दो सेक्शंस आपके पूछे जाते हैं Prelims में। Form of warrant of arrest and detention, अब क्या फॉर्म होता है वारंट का, इसका क्लॉज 2 जो है कि तब तक कैंसिल नहीं माना जाता तो जब तक वो एग्जीक्यूट नहीं हो जाता, ठीक है, वो वाली बात जो है वो इंपॉर्टेंट है, क्लॉज 2 उसका इंपॉर्टेंट है। रेस्ट यहाँ पे प्रोक्लेमेशन कितने दिनों में नोटिस दिया जाता है वो सारी बात Prelims के लिए इंपॉर्टेंट है, right. Proclamation, attachment of property of person absconding, यहाँ पे समन टू प्रोड्यूस डॉक्यूमेंट ये चीज इंपॉर्टेंट है 91, 92, ठीक है। Procedure as to the telegram and letters, इसमें कौन सी अथॉरिटी करती है ये पूछ लिया जाता है आपसे Prelims में, ठीक है, तो ये पढ़ना है आपको, ये तो पढ़ के जाना ही जाना है। जो रेस्ट मैंने छोड़ दिए ऐसा नहीं कि उनको स्किप कर दोगे, टाइम मिले तो उसको भी पढ़ लेना, पहले इसको तो जरूर पढ़ के जाना है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शंस हैं आपकी, ठीक है, जिससे क्वेश्चंस बनते ही हैं, right. Now 93 when search warrant में भी इशूड, कब सर्च वारंट आपका इशू किया जाता है, कौन इशू करता है, कौन सी अथॉरिटीज इसमें इन्वॉल्व है, उनका नाम आपको पता होना चाहिए, पूछ लेते हैं आपसे एग्जामिनेशन में, सेक्शन नंबर भी पूछ लिया जाता है। हेबियस कॉर्पस नाम से पूछा जाता है सेक्शन 97, राइट, 97 एंड 98 दोनों ही इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे ये सारे सेक्शंस आप छोड़ सकते हो फॉर अ टाइम बीइंग। अब यहाँ पे 106 सिक्योरिटी फॉर कीपिंग पीस, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। 110 security for good behaviour from habitual offender, ये इंपॉर्टेंट है, कौन सी अथॉरिटी कितने टाइम तक के लिए, ये दोनों बात ही इस सेक्शन में इंपॉर्टेंट है। Clear. Now moving ahead again, maintenance favourite topic है, मेंटेनेंस से क्वेश्चन एक्सपेक्ट किया ही जाता है। प्रोसीजर में भी एक्स पार्टे वाली बात पूछ ली जाती है जो प्रोवाइडेड डेट में दे रखी है, वो इंपॉर्टेंट है, और साथ में सेक्शन 125 मेन सेक्शन जो है मेंटेनेंस का वो तो इंपॉर्टेंट है ही है, राइट। सेक्शन नंबर भी इंपॉर्टेंट है, अंदर का कंटेंट भी इंपॉर्टेंट है। अब न्यूसेंस के रिस्पेक्ट में अभी हम देख रहे हैं कि कुछ टाइम से Judiciary एग्जामिनेशन में कुछ ड्राई एरिया से भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो जैसे ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बन रहा है पब्लिक न्यूसेंस से, दैट इज कंडीशनल ऑर्डर होता है for the removal of nuisance. कौन से कौन से ग्राउंड्स दे रखे हैं वो आपको पढ़ना होगा इसमें, और वो जो ऑर्डर होता है वो कंडीशनल ऑर्डर होता है, इस पे क्वेश्चन आ भी चुका है इससे पहले, ठीक है, इससे पहले क्वेश्चन आ भी चुका है इस पे। Here talking about urgent cases of nuisance, कौन सी अथॉरिटी है, कितना टाइम दिया जाता है, टाइमलाइन और अथॉरिटी कौन करती है, ये इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए, right. Now coming to chapter 12, the most important chapter I would say, पूरा CrPC का जिस्ट है, हार्ट है ये। एफआईआर कहाँ पे दे रखी है, कॉग्निजेबल केस में क्या होगा, नॉन कॉग्निजेबल केस में क्या होगा, that is important. Police officer की पावर इन्वेस्टिगेट करने में उस केस को, कॉग्निजेबल केस को, वो उसमें दे रखा है, ठीक है, वन फिफ्टी एट में। Then 157 is important, जहां पे पूरा प्रोसीजर बता रखा है कि क्या प्रोसीजर है, क्या टाइमलाइंस हैं, वो इंपॉर्टेंट है Prelims एग्जामिनेशन के लिए। रिपोर्ट कैसे सबमिट करी जाएगी, ये इंपॉर्टेंट है, राइट। 160, 161, 162 यहाँ पे ये बात हो रही है कि डॉक्यूमेंट्स को साइन नहीं कराया जाएगा, जो भी स्टे, जो स्टेटमेंट, सॉरी स्टेटमेंट जो पुलिस ऑफिसर आपसे जब क्वेश्चन आंसर करता है, जब पूछता है आपसे, तो उस पर आपको कोई भी साइन नहीं करना है, ये वाली बात, ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट है, right. 164 a very important section जो हमेशा ही एग्जाम में पूछा जाता है, कब कौन से स्टेज पे रिकॉर्ड किए जाते हैं ये इंपॉर्टेंट है, कौन रिकॉर्ड करता है ये इंपॉर्टेंट है, राइट। किस मैनर में रिकॉर्ड होते हैं वो भी इंपॉर्टेंट है सेक्शन से। 164 A again medical examination of the victim of rape, ये इंपॉर्टेंट है। 166 A and B letter of request कहाँ पे दे रखा है, सेक्शन नंबर से क्वेश्चन आता है इस पर्टिकुलर एरिया में, राइट। 167 प्रोसीजर, जब आपका इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं होगा तो क्या होगा, उसकी टाइमलाइंस जो दे रखी हैं वो इंपॉर्टेंट है Prelims के लिए। डे, पुलिस जो केस डायरी होती है that is 172, 173 report chargesheet, right, वो इंपॉर्टेंट है Prelims के लिए भी और Mains के लिए भी। Police to inquire and report on case of suicide, inquest report 176, ये सारे सेक्शंस आपके एज it is पूछ लिए जाते हैं एग्जामिनेशन में। कौन सी अथॉरिटी करनी है, ये कौन सी अथॉरिटी करती है, ये भी ध्यान में रखना है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। Clear. Now next is 177, again trial कहाँ पे होगा, 177, 178 प्लेस ऑफ इंक्वायरी ऑफ ट्रायल, ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट है। 181, 182, 183 ऑफेंसेस जो वॉइज कमिट किए गए हैं लेटर द्वारा या जर्नी में हुए हैं, कौन से सेक्शन नंबर में दे रखे हैं, सेक्शन नंबर भी इंपॉर्टेंट है और इसका कंटेंट भी इंपॉर्टेंट है। क्लियर। नाउ मूविंग अहेड, यहाँ पे अगेन कॉग्निजेंस की बात करें तो 190, 191, 192 एंड 193, ये सारे ही सेक्शन, चारों ही सेक्शन ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। कॉग्निजेंस के मजिस्ट्रेट किन किन चीजों पे लोगों का कंप्लेंट, इंफॉर्मेशन और आपकी पुलिस रिपोर्ट पे, ये तीनों चीजें इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एप्लीकेशन लगा सकता है एक्यूज ट्रांसफर करने की। मेकिंग ओवर, कौन से केसेस में मेक ओवर करते हैं मजिस्ट्रेट, कोई सेक्शन नंबर नहीं आता, इससे कंसेप्चुअल क्वेश्चंस आते हैं आपके basically, right. Now procedure for witnesses in case of threatening, this uh, prosecution of judges and public servant, prosecution of uh, offences against marriage and the uh, prosecution of offences under section 498A of IPC, इसमें से क्वेश्चंस अब ज्यादा पूछे जाने लगे हैं, ठीक है। अब हम देख रहे हैं ट्रेंड चेंज हो रहा है और अब इससे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं, राइट। West Bengal एग्जाम के लिए Mains के लिए इंपॉर्टेंट सेक्शंस, हाँ I am telling you साथ साथ में ही कि कौन सा Mains के लिए इंपॉर्टेंट है। अगेन ये 190 से लेके 194 तक तो सारे ही Mains के लिए भी इंपॉर्टेंट है। क्लियर। कंप्लेंट, अगेन पूरी कंप्लेंट प्रोसीडिंग जो है ये इंपॉर्टेंट है Mains एग्जामिनेशन के लिए भी और Prelims एग्जामिनेशन के लिए भी। आपसे पूछ लिया जाता है कब डिसमिसल होता है कंप्लेंट का, कब नहीं होता है, वो पूरा प्रोसेस आपको पढ़ना होगा Prelims के लिए, right. Issue of process, special summon in case of petty case, petty cases, कौन से पेटी केसेस होते हैं, कितने अमाउंट के होते हैं, थाउजेंड से नीचे, तो ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट है Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से। सिमिलरली प्रोसीजर क्या फॉलो होगा, अगर मान लो कंप्लेंट केस भी हो रहा है और पुलिस इन्वेस्टिगेशन भी हो रहा है, तो इसमें कंसेप्चुअल क्वेश्चन पूछा जाता है इस पर्टिकुलर सेक्शन से। अब कंटेंट ऑफ चार्ज की मैं बात करूं तो डायरेक्टली क्वेश्चन कभी सेक्शन नंबर से नहीं आता, कंसेप्चुअली आता है कि किस स्टेज पे आप ऑल्टर कर सकते हो, ठीक है, या फिर ये Mains के लिए पूरा चार्ज का पूरा चैप्टर ही इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पे एरर ऑफ चार्ज, अगर चार्ज में एरर है तो क्या होगा, उसमें Prelims में कंसेप्चुअल क्वेश्चन आता है।
कोर्ट ऑल्टर कर सकती है, कौन से स्टेज पे ऑल्टर करती है वो पूछा जाता है आपसे Prelims में। Recalling of witness when charge altered, जब चार्ज को ऑल्टर किया है तो क्या आप विटनेस को रिकॉल कर सकते हो, नहीं कर सकते हो, किस स्टेज पे कर सकते हो, वो इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए, कंसेप्चुअल क्वेश्चंस आते हैं। नाउ इसमें जो ये पार्ट है ज्वाइंडर्स ऑफ चार्ज में, इसमें जो आपके इलस्ट्रेशंस दे रखे हैं वो इंपॉर्टेंट है Prelims के लिए, ठीक है। तो इस पूरे पार्ट के जो इलस्ट्रेशंस हैं वो इंपॉर्टेंट है। अगेन कंसेप्ट क्लैरिटी तो होनी ही चाहिए in respect of joinder of charges, ठीक है, Mains के लिए भी इंपॉर्टेंट है। क्लियर। नाउ ये कुछ एरियाज हैं आप जो छोड़ सकते हो। अब जो ये ट्रायल वाला पार्ट है ना, किस स्टेज पे एक्विटल होता है, किसी भी ट्रायल में किस स्टेज पे एक्विटल होता है, किस स्टेज पे डिस्चार्ज किया जाता है, कब डिस्चार्ज करते हो, कब एक्विटल करते हो, अलग अलग ट्रायल्स में, वो पढ़ना इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वो चीज पढ़ना आपका इंपॉर्टेंट है। तो ट्रायल्स मैंने अब इसमें से कुछ हाईलाइट नहीं किया है, द रीजन इज ये पूरा ट्रायल आपको पढ़ना ही पढ़ना होगा। Mains के लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है और Prelims में भी ट्रायल का किस स्टेज पे डिस्चार्ज होता है, किन ग्राउंड्स पे होता है और क्या कहते हैं आ, क्या कहते आ, कब जो है सम्मन वारंट के सम्मन में कन्वर्ट हो सकता है, तो ये सारे इंपॉर्टेंट सेक्शंस हैं आपके, right. Now plea of bargaining के रिस्पेक्ट में, प्ली बार्गेनिंग के रिस्पेक्ट में सेक्शन ये तीनों ही, चारों ही इंपॉर्टेंट है, 265 ए बी सी डी, क्योंकि डीजीएस में म्यूचुअल सेटिस्फैक्शन डिस्पोजिशन पे क्वेश्चन आया था, तो ये एक बार पढ़ लेना, इसको इंपॉर्टेंट, इसकी गाइडलाइंस। तो ये चारों ही सेक्शन आपके प्ली बार्गेनिंग से इंपॉर्टेंट है। Clear. Now language of court कहां पे दे रखा है, सेक्शन नंबर एग्जैक्ट, ये इंपॉर्टेंट है। एविडेंस कब एक्यूज के प्रेजेंट में लिया जाता है, कब उनके एब्सेंस में लिया जाता है, कौन से सेक्शंस बात करते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Language of record of evidence, क्या लैंग्वेज रहेगा, ये इंपॉर्टेंट है। साथ में record of examination of accused, वो सारी चीजें एग्जामिनेशन रिकॉर्डिंग के रिस्पेक्ट में किस मैनर में होता है, जो 164 में पढ़ते हैं वो 281 में दे रखा है कि 281 के मैनर में होगा, और वो मैनर यहाँ पे क्वेश्चन आंसर की फॉर्म फॉर्म में दे रखा है, उस तरीके से रिकॉर्ड होता है, तो ये इंपॉर्टेंट है आपका। आइडेंटिफिकेशन रिपोर्ट ऑफ मजिस्ट्रेट, इससे डीजीएस में क्वेश्चन आया था एक बार, तो इसलिए अगेन अमेंडमेंट से जुड़ा हुआ सेक्शन है ये, वैसे भी इंपॉर्टेंट है और इस पे क्वेश्चन आ चुका है अथॉरिटी के रिस्पेक्ट में, तो वो पढ़ लेना एक बार, वो ध्यान से स्किप मत करना। यहाँ पर recording of absence, recording of evidence and absence of accused, presence में कौन से कौन से सेक्शंस बात करते हैं एक्यूज के रिकॉर्डिंग ऑफ एविडेंस के रिस्पेक्ट में, एब्सेंस में कब होता है, वो इंपॉर्टेंट है। 300 अगेन वेरी इंपॉर्टेंट सेक्शन, prelim से पूछा ही जाता है। 301 अपीयरेंस बाय पब्लिक प्रोसिक्यूटर, ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे लीगल एड दी जाएगी सेक्शन 304 में, ये इंपॉर्टेंट है, right. Accomplice, tender pardon to accomplice 306, ये सेक्शन इंपॉर्टेंट है आपका। 311, 313, 315 बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है, राइट। कौन से कौन से स्टेज पे होता है, कब रिकॉलिंग करते हैं विटनेस को, ये सारी चीजें आपकी इंपॉर्टेंट है। 311, 313 और 315 सुपर इंपॉर्टेंट, राइट। उसके बाद आता है आपका 319, 20 और 21, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एडिशनल प्रोसिक्यूशन, ठीक है, विड्रॉल फ्रॉम प्रोसिक्यूशन और compounding and offence. Compounding of offence से तो पक्का क्वेश्चन आता है, एक बार टेबल से गो थ्रू कर लेना, ठीक है, टेबल से भी क्वेश्चन पिक कर लेते हैं वो, राइट। ये सारी चीजें पढ़नी है आपको यहाँ पे, ये सारा पार्ट आप छोड़ सकते हो। जजमेंट कहाँ पे दे रखा है, लैंग्वेज और कंटेंट क्या है जजमेंट के, कौन से सेक्शन नंबर में दे रखी है, ये इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन के लिए। यहाँ पे अगेन ये पूरा area order to pay compensation important है। विक्टिम कंपनसेशन स्कीम कौन ड्राफ्ट करता है, कौन बनाता है, वो सारी चीजें इंपॉर्टेंट है, कौन सी अथॉरिटी इन्वॉल्व है। और साथ में ट्रीटमेंट ऑफ विक्टिम्स जो जो सेक्शन नंबर है ये इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली पूछ लिया जाता है, राइट। नाउ यहाँ पे देखो in respect of this chapter submission of death sentence कहाँ पे दी जाती है, ठीक है, sentence of death to be submitted by the court of session for confirmation, high court को दी जाती है कंफर्मेशन के लिए। अगर कोर्ट ऑफ सेशन कोई भी डेथ सेंटेंस पास करती है तो उसको पहले कंफर्म कराना पड़ता है। ये वाली बात कहाँ पे दे रखी है, 366 में दे रखी है। तो उससे उसके रिलेटेड फर्दर पावर्स वगैरह ये पढ़ना है कि हाई कोर्ट के पास क्या पावर है, वो कंफर्म कर सकती है, वो अनल कर सकती है, कैंसिल कर सकती है, वो सारी चीजें आपको पढ़नी होगी इन तीनों सेक्शन में, राइट। अगेन अपील के जो प्रोविजन है ब्रॉडली आप पढ़ सकते हो। Prelims के लिए 372, 374, 376 and 378 are the important section in respect of appeal जो आपको कंप्लीट करने हैं। अबेटमेंट ऑफ अपील का जो टाइम दे रखा है, कब अपील आपकी अबेट हो जाती है, वो इंपॉर्टेंट है Prelims एग्जामिनेशन के लिए, right. Reference review revision again बहुत इंपॉर्टेंट है। रेफरेंस कौन से सेक्शन नंबर में दे रखा है ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। रिविजन इंपॉर्टेंट है इसमें। रेफरेंस रिव्यू रिवीजन सीपीसी CrPC जिसमें भी है वो आपका इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है Prelims में भी और Mains में भी, राइट। नाउ रिवीजन में हाई कोर्ट के पास क्या पावर दे रखी है वो इंपॉर्टेंट है। ट्रांसफर ऑफ केसेस अगेन एक important bunch of I would say particular area है ट्रांसफर ऑफ केसेस, जो Prelims के लिए भी इंपॉर्टेंट है, Mains के लिए भी इंपॉर्टेंट है। उसकी एप्लीकेशन पे ट्रांसफर होता है। फॉल्स और विक्सेशियस अगर आपने ट्रांसफर की एप्लीकेशन लगाई तो उसमें कितनी आपको कंपनसेशन दे, देना पड़ता है, वो सारा ही इंपॉर्टेंट है। तो power of Supreme Court to transfer cases and appeal, power of High Court to transfer cases and appeal, ये इंपॉर्टेंट है आपका, राइट, ब्रॉडली। अब यहाँ पे एग्जीक्यूशन जो डेथ सेंटेंस कंफर्मेशन के लिए आपने भेजी है उसके एग्जीक्यूशन में सेक्शन नंबर कौन सा है वो इंपॉर्टेंट है, जिसमें 416 वाला बहुत इंपॉर्टेंट है जो बात करता है postponement of capital sentence on pregnant women, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, सुपर इंपॉर्टेंट है इसमें से। Now these ये कुछ सेक्शन है जो आप देख सकते हो, सबमिशन, रिमिशन और कंफर्मेशन की बात करता है, कम्यूटेशन की बात करता है, वो आप देख लेना। यहाँ पे ये कुछ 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 सेक्शंस हैं वो आप डिस्कस कर सकते हो, वो एक बार गो थ्रू कर सकते हो। और बाकी डिटेल में ये तो पढ़ के जाना ही है, बाकी सारे सेक्शन को स्किप भी कर सकते हो, बट ये तो पढ़ के जाना ही जाना है, right. And I would say do not skip, क्योंकि यार आजकल ट्रेंड बहुत ज्यादा चेंज हो रहा है, इनफैक्ट कंपटीशन बहुत ज्यादा बढ़ता चला जा रहा है। तो मैं ये नहीं कहूंगी, मैं आपको यहाँ पे इस सेशन को लेने का मेरा मोटिव ये नहीं है कि सिर्फ सेलेक्टिव पढ़ के जाओ और बाकी सारी चीजें छोड़ दो। सेलेक्टिव पहले पढ़ लो, अगर running short of time, selective पहले पढ़ लो, फिर बाकी इन सारे एरियाज को भी कवर कर लेना, राइट। नाउ बेल के रिस्पेक्ट में 436, 436A, 437, 437A, 438 anticipatory bail और आपका 439 special power of high court in respect of In, in regarding bail court session में, वो सारा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कंसेप्चुअल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आपके इन एरिया से, सेक्शन नंबर नहीं पूछते। अब यहाँ पे कैंसिलेशन बेल और बॉन्ड का सेक्शन नंबर कभी कभी पूछ लेते हैं, वो इंपॉर्टेंट है आपका। ये वाला पार्ट आप छोड़ सकते हो, इससे क्वेश्चन आता ही आता है। 460 461 से क्वेश्चन आता ही है कि कब इरेगुलरिटी मानी जाएगी, कब इरेगुलरिटी विशिएट करेगी, कब इरेगुलरिटी विशिएट नहीं करेगी। तो इसकी जो लिस्ट है, कोशिश करना कि उसको रिटेन कर सको, कोई ट्रिक बना के पढ़ने की कोशिश करना, वो रिटेन करने की कोशिश करना, क्योंकि क्वेश्चन आता ही आता है 460 461 से, फेवरेट है, ठीक है। Now next is limitation period, important है, 468 इंपॉर्टेंट है, 469 इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, ठीक है। कंटिन्यूइंग ऑफेंस 472 ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये सारे कुछ सेक्शंस है, बाकी आप एक बार इन सबको देख लेना कब कब एक्सटेंशन होता है एंड ऑल दोज थिंग्स। यहाँ पे रूल्स कौन बनाता है और साथ में 482 इनहेरेंट पावर, और उसमें जो वर्ड्स यूज किए वो एग्जैक्टली पढ़ लेना। ये सारी चीजें आपकी CrPC में इंपॉर्टेंट है। And again I am saying कि ऐसा नहीं है कि जो सेक्शन नंबर मैंने यहाँ पे हाईलाइट किए हैं सिर्फ वही पढ़ के जाने हैं, सबसे पहले वो पढ़ने हैं, उसके बाद आप दूसरे सेक्शंस भी कवर अप करके जाना एग्जामिनेशन के लिए, right. So this was all from my end. I hope समझ में आया होगा। I hope अब डर नहीं लगेगा CrPC से, क्योंकि पहले ही कुछ इन सेक्शंस को पढ़ लेना, मेजोरिटी क्वेश्चंस आपके इन सेक्शन से ही आएंगे, ठीक है। मेजरली CrPC के क्वेश्चन जो है आपके इन्हीं सेक्शन से बनेंगे, और जो लैंग्वेज है बेयर एक्ट की वो ध्यान से पढ़ने की कोशिश करना, इलस्ट्रेशंस मिस आउट मत करना एग्जामिनेशन के लिए, वो पूछे जाते हैं इलस्ट्रेशंस, राइट, चाहे वो वो आपका एविडेंस हो या सीपीसी हो या फिर CrPC हो या फिर आईपीसी हो, राइट। तो ये चारों ही जो कोर सब्जेक्ट्स हैं सबसे ज्यादा क्वेश्चन इन्हीं से आते हैं। जो एरियाज मैंने मार्क किए हैं उससे ज्यादा क्वेश्चन आएंगे, जो एरियाज लेफ्ट आउट हैं उससे भी क्वेश्चन आ सकते हैं, बट then again ज्यादा नहीं आएंगे उससे, राइट। तो अगर रनिंग शॉर्ट ऑफ टाइम कि भाई अभी जल्दी जल्दी पढ़ना है, जल्दी जल्दी रिवाइज करना है, तो पहले इनको रिवाइज करके जाना अच्छे तरीके से, clear. So this was all from my end. Again एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट ये है कि StudyIQ लेकर आया है आपके लिए सुपर लर्निंग सेल, ठीक है, सुपर लर्निंग डेज सेल, जिसमें आपको हमारा कोर्स मिल रहा है अफोर्डेबल प्राइस में, एंड this is because आप जो है इजीली अफोर्ड कर सको कोर्स और हमारे StudyIQ Judiciary के कोर्सेज में एनरोल होकर अपनी तैयारी को अच्छे से कर पाओ। तो आपको करना क्या है कि इसमें वेबसाइट पे जाना है महापैक, जिस महापैक में हम 16 स्टेट्स के local acts, major laws, minor laws को कवर अप करते हैं। उन स्टेट्स को हमने यहाँ पे एक पूरा एक कोर्स बना दिया है जिससे ताकि आप मल्टीपल स्टेट्स को टारगेट कर सको इजीली, उनके लोकल एक्ट्स को पढ़ने में आपको प्रॉब्लम ना हो। तो अभी ये जो कोर्स है आपको अफोर्डेबल प्राइस में मिल रहा है, सिर्फ ग्यारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में मिल रहा है। कैसे मिल रहा है? अभी you can see course का प्राइस है चौंतीस हजार नौ सौ निन्यानवे। जैसे ही आप बाय नाउ पे क्लिक करोगे, अप्लाई करोगे promo code S H R, S H R, प्रोमो कोड SHR अप्लाई करते ही आपको मिलेगा ये कोर्स ग्यारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। तो एक साल की वैलिडिटी का कोर्स आपको मिलेगा सिर्फ ग्यारह हजार नौ सौ निन्यानवे में। और अगर आपको यही कोर्स दो साल की वैलिडिटी के लिए चाहिए तो आपको वो मिलेगा चौदह हजार चार सौ निन्यानवे रुपए में। कैसे मिलेगा ये चौदह हजार वाला कोर्स इतने सस्ते में? जैसे ही आप कोड लगाओगे SHR, ठीक है, मेरे आ, नाम के फर्स्ट थ्री लेटर्स SHR आप कोड जैसे ही लगाओगे वैसे ही आपको मिलेगा मैक्सिमम डिस्काउंट, चाहे फिर वो महापैक हो या फिर स्टेट स्पेसिफिक कोर्स हो। स्टेट स्पेसिफिक कोर्स आपको मिल रहे हैं सिर्फ नौ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए के। सेम प्रोसेस है, SHR लगाओ और मैक्सिमम डिस्काउंट पाओ, ठीक है। तो यही एक ऐसा प्रोमो कोड है जिससे आपको मिलता है मैक्सिमम डिस्काउंट। एंड ये इस कोर्स में आपके एग्जामिनेशन को टारगेट करने का जो भी कंटेंट है वो सब अवेलेबल करा रखा है, चाहे वो Test Series हो, Weekly Doubt सेशन हो मेंटर्स के साथ जहां पे आप पर्सनली कनेक्ट होकर उनसे अपने डाउट्स पूछ सकते हो। साथ में आपको हम प्रोवाइड करते हैं यहाँ पे Local Laws और Major Minor सारे एक्ट्स, जजमेंट राइटिंग प्रोवाइड करते हैं, राइट, आंसर राइटिंग सेशंस होते हैं जहां पे आप अपने स्किल्स को एनहांस कर सकते हो और अपने सिलेबस को, एग्जामिनेशन को अगर आप टारगेट कर रहे हो किसी भी State Judiciary एग्जामिनेशन को, उसके सिलेबस को कंप्रीहेंसिव तरीके से कवर अप कर सकते हो। सो, अभी लिमिटेड टाइम ऑफर है, ये सिर्फ लिमिटेड टाइम के लिए आपको ऐसी अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करी है जहां पे आपको कोर्स मिल रहा है अफोर्डेबल प्राइस पे। तो अभी तक अगर आपने अपने आप को एनरोल नहीं किया है तो I would say you just go and enroll yourself. And you can see the course content, demo videos of the respective faculties on the on this website, right? I would say don't waste your time, just enroll to StudyIQ Judiciary, and huh, do not forget to use the code SHR for the maximum discount. So this was all from my end in today's session. I hope you have liked the session. Thank you so much for watching.